नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल kalam study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं आज के Current Affairs के बारे में, और आज है 5 जून 2019। तो आज हम देखेंगे 5 जून का Current Affairs. इससे पहले दोस्तों एक क्वेश्चन देख लेते हैं जो कल वाले वीडियो में हमने आपसे पूछा था, उसका आंसर क्या होगा। तो वह क्वेश्चन है दोस्तों कि हाल ही में भारत सरकार ने किस नए मंत्रालय का गठन किया है। तो हाल ही में दोस्तों भारत सरकार ने जिस नए मंत्रालय का गठन किया है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है जल शक्ति मंत्रालय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जल शक्ति मंत्रालय। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, तो सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दें। दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का सा बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाली सभी वीडियो की सूचनाएं तुरंत वीडियो डालते ही आप तक पहुंच सके। अब वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है वह है, किस कंपनी ने आईओसी को पछाड़कर देश की सबसे अधिक लाभकारी सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी का खिताब हासिल किया है? तो किसने किया है? तो ये किया दोस्तों ओएनजीसी ने। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ओएनजीसी। तो ओएनजीसी के बारे में आपको अभी पूरा बताऊंगा मैं। क्वेश्चन दोबारा रिपीट कर देते हैं एक बार कि किस कंपनी ने आईओसी को पछाड़कर देश की सबसे अधिक लाभकारी सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी का खिताब हासिल किया है? तो किसने किया है? ओएनजीसी ने किया है। तो फोटो में आपको ये ओएनजीसी कंपनी का फुल फॉर्म आपको दिखाई दे रही है, देख लीजिए एक बार। Oil and natural gas corporation limited, ये central public enterprises under the government of India company है जिसने यह खिताब हासिल किया है। तो ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो ओएनजीसी का मुख्यालय है नई दिल्ली में। इसके वर्तमान एमडी या अध्यक्ष या प्रबंध निदेशक कौन है? तो वह है शशि शंकर हैं। इसकी स्थापना कब की गई दोस्तों? तो ओएनजीसी जो एक भारत सरकार का उपक्रम है जिसकी स्थापना 14 अगस्त 1956 को की गई थी। दोस्तों आप जानते हैं क्वेश्चन के बारे में जानकारी। दोस्तों भारत के जो शीर्ष तेल और गैस उत्पादक ओएनजीसी ने इंडियन ऑयल कॉर्प यानी आईओसी को पछाड़कर देश की सबसे अधिक लाभकारी सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी का खिताब हासिल कर लिया है। दोस्तों सूचीबद्ध कंपनियों के आय विवरणों के अनुसार oil and natural gas corp यानी ओएनजीसी ने 2018-19 में 34% की वृद्धि के साथ राजकोषीय शुद्ध लाभ को 26,716 करोड़ रुपए तक पहुंचाने की सूचना दी है। दोस्तों इसकी तुलना में आईओसी यानी इंडियन ऑयल कॉर्प है उसने 31 मार्च 2019 को समाप्त वित्तीय वर्ष के लिए 17.274 करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ दर्ज किया था, जबकि ओएनजीसी ने पिछले दो वित्तीय वर्षों में आईओसी के लिए सबसे अधिक लाभदायक पीएसयू का दर्जा खो दिया था। अब देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि मसौदा नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को किसने संशोधित किया है? तो किस समिति ने इसे संशोधित किया है? हाल ही में दोस्तों एनपीई 2019 यानी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2019 से केंद्र सरकार के मंत्रालय के द्वारा जारी की गई है, जिसको तैयार करने के लिए कौन सी समिति नियुक्त की गई थी? तो उसका राइट आंसर क्या होगा? तो वो होगा दोस्तों कस्तूरी रंगन समिति, कस्तूरी रंगन समिति इसका राइट आंसर है होगा। जो प्रारूप है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2019 का, उसके बारे में दोस्तों हमने एक वीडियो बना रखा है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसमें आपको संपूर्ण जानकारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2019 के बारे में दी गई है। इसके अलावा दोस्तों आप जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में जानकारी। तो कस्तूरीरंगन समिति ने मसौदा नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को संशोधित किया है और तीन भाषा के फॉर्मूले में कुछ बदलावों को लागू किया है समिति में। तो समिति ने दोस्तों सरकार को सूचित किया है कि सार्वजनिक प्रतिक्रिया के लिए प्रस्तुत मसौदे में एक अनजानी त्रुटि हुई थी। समिति में कहा गया दोस्तों कि संशोधित मसौदा अब 30 दिनों की अवधि के लिए राज्य सरकारों यानी राज्यों के और जनता की प्रतिक्रिया के लिए अपलोड किया गया है, जिसमें आप पूरा इसका वो जानकारी लेकर यदि आपको कोई आपत्ति है इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति से तो उसकी आप आपत्ति भी जो एचआरडी मंत्रालय की वेबसाइट है उस पर दर्ज करवा सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि बाल यातना और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों हाल ही में बाल यातना और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया है, तो वह कब मनाया गया दोस्तों? तो वह मनाया गया है चार जून को। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार जून को। तो चार जून को कल ही यह मनाया गया है। तो इसके बारे में जानते हैं दोस्तों, इसकी शुरुआत कब हुई? तो International Day of Innocent Children Victim and of Aggression इसके मनाया गया है, तो इसकी शुरुआत कब हुई जानते हैं दोस्तों। बाल यातना और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस चार जून को संयुक्त राष्ट्र द्वारा मनाया जाता है। इसकी स्थापना दोस्तों कब की गई? उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ बयासी से यह मनाया जा रहा है। तो इसकी स्थापना उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ बयासी को हुई थी। दोस्तों मूल रूप से उन्नीस सौ बयासी के लेबनान युद्ध के पीड़ितों पर केंद्रित इस दिवस का उद्देश्य क्या है कि विश्व भर में शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक शोषण का शिकार बच्चों द्वारा पीड़ित और दर्द को समझना इसका मुख्य उद्देश्य है। दोस्तों यह दिवस बच्चों के अधिकारों की रक्षा के लिए संयुक्त राष्ट्र की प्रतिबद्धता की पुष्टि करता है। संयुक्त राष्ट्र के द्वारा यह दिवस हर वर्ष चार जून को मनाया जाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश मंत्रिमंडल ने ओबीसी के लिए आरक्षण को कितने प्रतिशत तक बढ़ाने का प्रस्ताव पारित किया है? तो मध्य प्रदेश मंत्रिमंडल दोस्तों ओबीसी के लिए जो आरक्षण है वह सत्ताईस प्रतिशत तक बढ़ाने का प्रस्ताव पारित किया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सत्ताईस प्रतिशत हो जाएगा। तो इसके बारे में जानकारी देखते हैं। ये फोटो में आपको मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों मध्य प्रदेश के बारे में देखते हैं तो मध्य प्रदेश का गठन कब हुआ? तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश का गठन हुआ। राजधानी कहाँ है? तो भोपाल इसकी वर्तमान राजधानी है। मुख्यमंत्री कौन है? कमलनाथ वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। तो राज्यपाल आनंदीबेन पटेल इसके वर्तमान राज्यपाल हैं। तो इतनी जानकारी दोस्तों आपको हर राज्य के बारे में पता होनी चाहिए। इसके अलावा भी हर राज्य का मुख्यमंत्री, राज्यपाल, उसका गठन के वीडियो मैंने बनाकर अपने चैनल पर अपलोड कर रखा है, तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या अपने चैनल के होम पेज पर भी जाकर आप ये पूरा वीडियो देख सकते हैं।
अब जानते हैं क्वेश्चन के बारे में जानकारी कि सत्ताईस प्रतिशत जो ओबीसी आरक्षण बढ़ाने का प्रस्ताव पारित किया है उसके बारे में। दोस्तों मध्य प्रदेश मंत्रिमंडल ने अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लास के लिए आरक्षण कोटे को मौजूदा चौदह परसेंट से बढ़ाकर सत्ताईस परसेंट करने का प्रस्ताव पारित किया है। तो पहले ये कितना था? तो पहले चौदह प्रतिशत था, जिसको बढ़ाकर सत्ताईस प्रतिशत कर दिया गया है। इस मामले को अब राज्य विधानसभा ने के मानसून सत्र में उठाया जाएगा। दोस्तों इस कदम से राज्य में आरक्षण को बढ़ावा मिलेगा और सुप्रीम कोर्ट में अनिवार्य पचास प्रतिशत की सीमा तिरसठ प्रतिशत तक पहुंच जाएगी। यदि इसे लागू किया जाता है तो मध्य प्रदेश ओबीसी के लिए सत्ताईस प्रतिशत कोटा रखने वाला देश का एकमात्र राज्य या पहला राज्य बन जाएगा। लेकिन दोस्तों ऐसे की संभावना होने की संभावना बहुत कम है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार किसी विशेष राज्य को छोड़ दिया जाए तो बाकी सभी राज्यों में पचास प्रतिशत से अधिक आरक्षण किसी राज्य के द्वारा दिया नहीं जा सकता। अब मध्य प्रदेश में टोटल सत्ताईस प्रतिशत जोड़कर तिरसठ प्रतिशत हो गया है, जो कि होना संभव नहीं है। ये राज्य की सरकार के द्वारा एक अपनी राजनीति खेलने के लिए किया गया फैसला है। नेक्स्ट देखते हैं कि आईसीए ने कहां पर अपना पहला गोल्डन कार्ड जारी किया है। तो आईसीए ने कहां पर जारी किया है? पहले दोस्तों ये आईसीए क्या है इसके बारे में आपको बताऊंगा, उसके बाद बताऊंगा कि आपका जो गोल्डन कार्ड जारी किया है वह कहां पर किया है। तो वह किया दोस्तों अबू धाबी है। तो यूएई की राजधानी अबू धाबी है, तो वहां पर इसे जारी किया गया है। अब देखते हैं आईसीए के बारे में। तो फोटो में आपको दिखाई दे रहा है आईसीए के बारे में दिखाई दे रहा है कि आईसीए का होता है दोस्तों अमीरात समाचार एजेंसी यानी न्यूज एजेंसी है, इसके बारे में बताया गया है। तो अब देखते हैं दोस्तों कि यूएई के Federal Authority for Identity and Citizenship ये था आईसीए। इसने दोस्तों अबू धाबी में पहला गोल्डन रेजिडेंस परमिट जारी किया है, जो निवेशकों, उद्यमियों और योग्य व्यक्तियों को आकर्षित करने के उद्देश्य से निवेशक स्थायी निवास प्रणाली के हिस्से के रूप में जो इसके मापदंडों को पूरा करता है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें तथा चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पैनल ने आरबीआई को चौबीस बाई सेवन आरटीजीएस एनईएफटी यानी नेफ्ट सभी शुल्क हटाने का सुझाव दिया है? तो किस पैनल या किस समिति ने यह सुझाव दिया है आरबीआई को? तो इसके बारे में आपको बता दूं दोस्तों, आरबीआई ने एक समिति गठित की थी जिसका नाम था नीलेकणी समिति, नंदन नीलेकणी समिति। तो नीलेकणी समिति आपको फोटो में नंदन नीलेकणी दिखाई दे रहे हैं। तो इनके नेतृत्व में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक समिति निर्धारित की थी जिसने दोस्तों यह प्रस्ताव दिया है। तो इसके बारे में जानते हैं। तो नंदन नीलेकणी है वह दोस्तों समिति ने डिजिटल पेमेंट को प्रोत्साहित करने के लिए उपायों को सुझाते हुए सभी शुल्कों को समाप्त करने के साथ ही दिन रात होने वाली आरटीजीएस और नेफ्ट सुविधा और पॉइंट ऑफ सेल्स मशीनों का शुल्क मुक्त आयात को भी उपाय में शामिल किया गया है। दोस्तों इस समिति ने, जिसे आरबीआई द्वारा नियुक्त किया गया था, ने पिछले महीने जो गवर्नर हैं शक्तिकांत दास हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर हैं, उनको डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने के लिए अपने सुझाव प्रस्तुत किए थे। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। उससे पहले दोस्तों आपको नेफ्ट के बारे में बता दूं कि नेफ्ट एक राष्ट्रव्यापी भुगतान प्रणाली है तथा जो आरटीजीएस है तो RTGS real time gross settlement banking channel के माध्यम से सबसे तेज संभव धन अंतरण प्रणाली है। दोस्तों आरटीजीएस के लिए आवश्यक अंतरण की न्यूनतम राशि दो लाख रुपए निर्धारित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय विश्व साइकिल दिवस कब मनाया गया है? तो हाल ही में दोस्तों इंटरनेशनल वर्ल्ड बाइसिकल डे मनाया गया है। तो वह कब मनाया गया है? तो वह तीन जून को मनाया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन जून। तो फोटो में आपको वर्ल्ड साइकिल डे का एक लड़की साइकिल के साथ दिखाई दे रही है। ये कब से मनाया जा रहा है तो इसके बारे में पूरी जानकारी देखते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र महासभा ने तीन जून को अंतर्राष्ट्रीय विश्व साइकिल दिवस के रूप में घोषित किया है। दोस्तों विश्व साइकिल दिवस को साइकिल की विशेषता, दीर्घायु और बहुमुखी प्रतिभा के लिए मनाया जाता है, जो दो शताब्दियों से हमारे उपयोग में है और यह परिवहन का एक सरल, सस्ता, विश्वसनीय, स्वच्छ और पर्यावरणीय रूप से भी उपयुक्त साधन है। यह कब से मनाया जा रहा है तो इसके बारे में आपको बता दूं दोस्तों कि संयुक्त राष्ट्र ने पिछले साल 2018 में ही तीन जून को विश्व साइकिल दिवस के तौर पर घोषित किया था। तो इस वर्ष विश्व साइकिल दिवस की थीम है वह रखी गई है दोस्तों कि less cycling affecting health and environment, ये इस वर्ष की थीम रखी गई है। एक महत्वपूर्ण जानकारी और है, वह है कि फ्रांस ने भी अपनी राजधानी पेरिस को वर्ष 2020 तक दुनिया भर की साइकिलिंग राजधानी बनाने के लिए डेढ़ करोड़ यूरो की योजना बनाई है। ऐसी योजना दोस्तों भारत सरकार को भी बनानी चाहिए जिससे प्रदूषण कम हो तथा लोगों के स्वास्थ्य के प्रति भी जागरूक हो तथा स्वस्थ रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस राज्य के स्वास्थ्य विभाग को डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से सम्मान मिला है या पुरस्कार मिला है? तो किस राज्य के स्वास्थ्य विभाग को मिला है? तो ये मिला दोस्तों राजस्थान के स्वास्थ्य विभाग को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से सम्मान मिला है। तो राजस्थान को मिला है, तो इसके बारे में जानते हैं दोस्तों कि यह सम्मान किससे मिला है? डब्ल्यू एच ओ से मिला है। तो डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म होती है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसका गठन कब हुआ? तो सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को डब्ल्यू एच ओ का गठन हुआ। इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। तो इसकी जो हेड है, मुख्य है, उनका नाम है दोस्तों तेद्रोस अदनोम, या डब्ल्यू एच ओ के अध्यक्ष हैं उन्हें तेद्रोस अदनोम उनका नाम है। अब जानते हैं क्वेश्चन के बारे में जानकारी। दोस्तों विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने राजस्थान सरकार के मेडिकल और स्वास्थ्य विभाग को इसके तंबाकू नियंत्रण के क्षेत्र में उपलब्धि की पहचान के लिए इस साल का पुरस्कार के लिए चुना है। दोस्तों, विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव रोहित कुमार सिंह ने नई दिल्ली में विश्व तंबाकू निषेध दिवस को चिन्हित करने के लिए एक समारोह में यह पुरस्कार प्राप्त किया है। दोस्तों, राजस्थान राज्य का जो स्वास्थ्य विभाग है वो देश का एकमात्र सरकारी निकाय है जिसे तंबाकू मुक्त पहल के लिए सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, कि भारत के इतिहास में कौन सबसे युवा सांसद बने हैं। तो वर्तमान में सबसे युवा सांसद कौन बने हैं, नीचे कमेंट करके बताइए। आपको बता दे रहा हूं मैं कि भारत के इतिहास में सबसे युवा सांसद बनी है, उनका नाम है दोस्तों चंद्रानी मुर्मू। तो ये उड़ीसा से जीत कर आई हैं, तो इनके बारे में देख लेते हैं। तो ये फोटो में आपको चंद्रानी मुर्मू दिखाई दे रहे हैं। तो ये किस पार्टी से चुनकर आई हैं वो भी पूरी जानकारी दे रहा हूँ कि पहली बार उड़ीसा के 25 वर्षीय चुनाव लड़ने की आयु भी कितनी होती है, 25 वर्ष होती है, और लड़ने की उम्र होते ही 25 वर्ष की आयु में इंजीनियरिंग ग्रेजुएट 17वीं लोकसभा में अब तक की सबसे युवा सांसद के रूप में इसे चुना गया है। दोस्तों, उड़ीसा की में कुल 7 महिलाएं सांसद हैं और उड़ीसा भारत का पहला राज्य है या इसकी 21 सीटों में महिलाओं के सबसे अधिक 33% भागीदारी वाला राज्य कौन सा है, उड़ीसा है। तो चंद्रानी मुर्मू है दोस्तों, ये कौन सीट से बीजू जनता दल नवीन पटनायक की जो पार्टी है, बीजेडी है, बीजद है, उसके उम्मीदवार के रूप में देश के सबसे कम उम्र के सांसद के रूप में चुनी गई है। इससे पहले कौन थे? इससे पहले दोस्तों हरियाणा से दुष्यंत चौटाला थे, जो ओम प्रकाश चौटाला के पोते हैं। उसके बाद दोस्तों इनका स्थान अभी दूसरा हो गया है, लेकिन पहला स्थान किनका आ गया है, चंद्रानी मुर्मू का। वह दोस्तों आदिवासी बहुल किंझार का प्रतिनिधित्व करती है, यानी किंझार सीट से सांसद जीत कर आई हैं। यह दोस्तों प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रही थी, इसी बीच इनको टिकट मिल गया और यह सांसद बन गई है। नेक्स्ट देखते हैं, मेक्सिको के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से किस भारतीय को सम्मानित किया गया है। दोस्तों हाल ही में जो मेक्सिको का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है वह किसे दिया गया है? तो आपको बता दे रहे हैं कि वह पुरस्कार पूर्व राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल को दिया गया है, यानी प्रतिभा पाटिल को दिया गया है। ये फोटो में आपको प्रतिभा पाटिल दिखाई दे रहे हैं। तो इन्हें पुरस्कार दिया गया, तो इसके बारे में जानते हैं कि पूर्व राष्ट्रपति जो पति हैं अपनी पूर्व राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल को दोस्तों विदेशियों के लिए मेक्सिको के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तब भारत में दोस्तों मेक्सिको के राजदूत मेल्बा प्रिया, ये मेल्बा प्रिया है, ने श्रीमती पाटिल को दोस्तों ऑर्डन मैक्सिकन डेल अगुइला एग्जेक्टिका यानी ऑर्डर ऑफ एग्जेक्टिक ईगल पुरस्कार प्रस्तुत किया है। उन्होंने दोस्तों 2007 से 2012 के दौरान भारत की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में अपना कार्य किया था। तो ये था दोस्तों हमारा आज का Current Affairs. अब मैं एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़कर जा रहा हूं, जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर देना है।
तो वह क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में तेलंगाना गठन दिवस कब मनाया गया है? ये कल वाले वीडियो में हमने आपको बताया था, नहीं देखा है तो वीडियो देख लीजिए कि हाल ही में तेलंगाना गठन दिवस कब मनाया गया है। दोस्तों कब मनाया गया है? ऑप्शन है एक जून, बीस मई, तीस मई, दो जून। तो चारों में से जो भी राइट आंसर होगा वो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। यदि आप हमसे फेसबुक पर जुड़ना चाहते हैं तो kalam study लिखकर जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम पर kalam study वन लिखकर आप हमसे जुड़ सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो की PDF FILE का लिंक भी हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो की PDF FILE भी आप DOWNLOAD कर सकते हैं। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए इस प्रकार के लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचनाएं तुरंत वीडियो डालते ही आप तक पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।